Official YouTube channel exam concept में। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे नवोदय विद्यालय समिति के द्वारा जो एग्ज़ाम होने जा रहे हैं 28 नवंबर से, उसमें टीजीटी पीजीटी के स्पेशली, क्योंकि बहुत से लड़के कमेंट कर रहे थे जो सर लेटेस्ट एग्ज़ाम, जो पिछले साल सबसे लेटेस्ट में जो एग्ज़ाम हुए थे एनबीएस, उसका पेपर बनाइए, क्योंकि इसके पहले जितनी भी वीडियो हुई थी 2014 से लेके 2016 में जितने भी एग्ज़ाम हुए थे उसके पेपर पे प्रीवियस ईयर सॉल्व पेपर मैंने वीडियो बना दिया था कि कैसे इन एनबीएस का पैटर्न क्या रहता है, कैसे क्वेश्चन लिटरेचर से सब डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट से पूछे जाते हैं। क्योंकि एनबीएस का रिकॉर्ड रहता है कि पिछले साल के प्रश्न से कम से कम 30 से 40 परसेंट क्वेश्चन वो सीधे सीधे वहीं से रिपीट कर देता है, तो ओवरऑल एक आइडिया लग जाता है कि क्या होता है। लास्ट टाइम जो एनबीएस का एग्जाम हुआ था टीजीटी स्पेशली इंग्लिश का 2019 में हुआ था, उसके बाद you know corona वगैरह महामारी पेंडेमिक आ गया, तो उसके बाद तीन साल तक इन्होंने कोई वैकेंसी नहीं निकाली। अब तीन साल के बाद जुलाई में इन्होंने 2022 में अपना नोटिफिकेशन जारी किया और उसका एग्जाम नवंबर में होने जा रहा है। इसके लिए हम लोगों ने जुलाई से ही अपने बैचेस स्टार्ट कर दिए थे, जिसमें मैं अपने बैचेस में लास्ट फाइव टू सिक्स years के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करा रहा था, प्लस उसके पैटर्न पे जो भी स्टडी मटेरियल प्रोवाइड कर रहा था। तो बहुत से बच्चे लिए थे, जिन बच्चों को हमारे study material PDF encrypted file या हार्ड कॉपी में चाहिए, सिंपली वो हमें whatsapp कर सकते हैं, अपने नाम और स्टेट का नाम लिख के उनको प्रोवाइड करा दिया जाएगा। whatsapp नंबर हमारा है seven zero zero seven three five four three six zero. Simply आप इस पर अपना नाम लिखेंगे और अपना नाम लिख के इस पर सीधे whatsapp करेंगे तो आपको वहाँ पे प्रोसीजर बता दिया जाएगा। एक कंसाइज इसके साथ ही हम लोग करीब 70 से 80 पेज के कंसाइज क्वेश्चन का स्टडी मटेरियल भी दे रहे हैं, जहाँ से लास्ट समय में आपकी प्रिपरेशन को शार्पनेस हो जाए। आपकी डिमांड पे आज एक और हम वीडियो लेके आए टीजीटी इंग्लिश 2019 के प्रीवियस ईयर पेपर को इसमें हम डील करेंगे एनबीएस के। आइए आज की वीडियो हम शुरू करते हैं। तो यह 2019 का पेपर है। 2019 में स्पेशली यह जो अठारह नौ को अठारह दो हज़ार उन्नीस में हुआ था टीजीटी इंग्लिश का, तो उसी का पेपर ही है। टीजीटी इंग्लिश में इन्होंने अपने ऑप्शनल सब्जेक्ट के रूप में हिंदी को चुना हुआ था। इसमें दो ऑप्शन होते हैं, हिंदी या इंग्लिश, आप यहाँ पे चुन सकते हैं। तो इसमें स्पेशली यह पार्ट वन है। अगर आप कमेंट करेंगे तो इसके कॉमन प्रश्न को भी हम देखेंगे, सीधे नहीं तो इंग्लिश पे देखेंगे कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं। तो इस पेपर को अगर हम डील करें तो जैसे कि आप देख रहे हैं पहले प्रश्न पोर्शन में एक से दस प्रश्न या टोटल दस प्रश्न आपको रीजनिंग के मिलेंगे। तो दस प्रश्न में देख लीजिए क्या क्वेश्चन पूछे गए हैं। प्रश्न नंबर एक हमारा आपका सामने है। पी क्यू आर एस का यहाँ पे सीटिंग अरेंजमेंट के क्वेश्चन दिए गए थे, जो सीटिंग अरेंजमेंट में आपको यह बेसिकली रीजनिंग के पार्ट है, यह रीजनिंग का पार्ट है, तो इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। रीजनिंग के प्रश्न पूछे गए हैं, सीटिंग अरेंजमेंट है, पी क्यू आर एस और टी पाँच छात्र हैं, पी क्यू से छोटा है और टी से लंबा है। तो इस प्रश्न को आप लोग पढ़ के देख सकते हैं। स्पेशली यह इंग्लिश लिटरेचर पर हम बात करेंगे कि लिटरेचर के क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं।
अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो इस जनरल पेपर की भी वीडियो आपको प्रोवाइड करा दी जाएगी। तो मैं यहाँ से स्कोर कर रहा हूँ क्योंकि 10 प्रश्न आपको पूछे गए हैं, जिसमें सेलोलिज्म के भी क्वेश्चन यहाँ पे तीसरे पे देख लीजिए पूछे गए हैं और डिफरेंस पेयर के भी क्वेश्चन यहाँ पे आए हुए हैं। फिर यहाँ पे दो शहरों की समय दूरी से पूछा गया प्रश्न है, यहाँ पे वेन डायग्राम से भी क्वेश्चन पूछे गए हैं। देखिए रीजनिंग के जो क्वेश्चन होते हैं ओवरऑल पीजीटी में इस लेवल के आते हैं कि आप लोगों ने अगर जरा सा भी तार्किक क्षमता है तो आप उसको कर ले जाएंगे। दस प्रश्न टोटल रहते हैं इंग्लिश के, दस प्रश्न। इसके बाद आपको करेंट या जीएस का जो जनरल अवेयरनेस का सेक्शन रहता है वो पूछा जाएगा। देखिए यहाँ पे जनरल अवेयरनेस का सेक्शन शुरू हो गया है। जनरल अवेयरनेस के प्रश्न भी इसमें दस रहते हैं क्योंकि टीजीटी वालों को एनवीएस में ये पूछे जाते हैं। बेसिकली देख लीजिएगा ये प्रश्न है, सारे के सारे प्रश्न जनरल अवेयरनेस के हैं। अगर आपको इस पर कंप्लीट वीडियो चाहिए कि जीएस का पेपर आपको बता दिया जाए तो उसको कमेंट करिएगा, वहाँ मिल जाएगा। मैं इसमें इस वीडियो में केवल इंग्लिश लिटरेचर मेन सब्जेक्ट का बात करूंगा। देखिए इसमें टीचिंग एप्टीट्यूड का अगला सेक्शन है। जो टीचिंग एप्टीट्यूड का सेक्शन है इसमें आपकी टीचिंग एबिलिटी को देखने के लिए क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और इसमें क्वेश्चन पढ़ने के देखिए क्या पूछने की क्या तरीका है। गणित पढ़ाने की रचनात्मक पद्धति को लागू करते समय शिक्षक की क्या भूमिका होती है कि जब आप एक कक्षा में एक जब एक आप क्लास में गणित पढ़ा रहे होते हैं तो आपकी क्या भूमिका होती है। इसका करेक्ट आंसर है कि यह सुनिश्चित करना कि छात्र अपने मन से ज्ञान प्राप्त करने की प्रक्रिया का हिस्सा बने। तो इस तरह के टीचिंग एप्टीट्यूड के भी प्रश्न आएंगे, तो आपको टीचिंग एप्टीट्यूड के लिए भी तैयार रहिएगा कि रहिएगा कि 10 प्रश्न आपको रहेंगे टीचिंग एप्टीट्यूड में, और टीचिंग एप्टीट्यूड के प्रश्न ही आपको आगे लेके जाएंगे, इसको हल्के मत लीजिएगा। अब देखिए टीचिंग एप्टीट्यूड के प्रश्न जैसे ही आगे जाएंगे आपको तो अगला सेक्शन आएगा सब्जेक्ट नॉलेज। यहाँ पे देखिए सीधे सीधे दे दिया गया सब्जेक्ट नॉलेज। सब्जेक्ट नॉलेज में आपको टोटल प्रश्न मिलेंगे अस्सी। तो इसमें आप देखिएगा सब्जेक्ट नॉलेज में यह इंग्लिश का पेपर है, मैं इंग्लिश बता दे रहा हूँ, कंफ्यूज मत इंग्लिश का। अगर आपको इसको करेंट अफेयर और जीएस और टीचिंग एप्टीट्यूड के प्रश्न आए तो कमेंट करिए। देखिए इंग्लिश के प्रश्न में जैसे पहला प्रश्न यहाँ पे दिया गया है कि क्या कह रहा है, complete the following sentence with the right option. Basically ये ग्रामर का पोर्शन का भाग है और ग्रामर के जो पोर्शन के भाग है, हमारी जो नोट्स है ग्रामर की जो हैंड रिटन नोट्स हम प्रोवाइड कराते हैं सेम वैसे ही पैटर्न पे है। क्या दिया, the photocopier machine was one was on when I came to the office this morning somebody. यानी वो बता रहा है कि इसके फिल इन द ब्लैंक करना कि इसके आगे क्या होगा। इसका सही आंसर हो जाएगा must have forgotten to turn it off, यानी उसको ज़रूर किसी ने टर्न ऑफ करना भूल गया, क्योंकि ऑफिस में जब आता है वो मशीन ऑन रहती है, तो इसका रीजन क्या रहता है मस्ट, यानी इसमें मस्ट का प्रयोग होगा, यानी ऑप्शन एक नंबर हमारा सही है। अब इन्होंने चार ऑप्शन दिया है, इनका यह प्रश्न गलत हो गया है, क्योंकि आंसर की जब रिलीज होती है तो करेक्ट आंसर दिया जाता है और आपने जो दिया रहता है वहाँ पे यहाँ पे लिखा रहता है कि आपने क्या वहाँ पे कंप्यूटर पे चूज किया, क्योंकि पूरा पेपर सीबीटी मोड पे होता है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, इतना ध्यान दीजिएगा। दूसरे प्रश्न पे आते हैं, Which among the following novel deal with the partition of India and Pakistan. देखिए ये प्रश्न सीधे सीधे हमारे नोट से आया हुआ है, जो हम नोट्स बच्चों को प्रोवाइड कराए थे 2016 वाले एग्जाम में या 2019 वाले, सेम वही प्रश्न आ गया है। सीधे सीधे इसका आंसर होगा a bend in the Gangas, Ganges. तो मतलब ये बेंड इन द गंगेज में ये क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया सीधे सीधे आपके नोट से। देखिए जो भी एनवीएस के प्रश्न पूछे जाएंगे इंग्लिश सब्जेक्ट, तो वह एकदम टू द पॉइंट रहेंगे, आप सीधे देख के ही अगर पढ़े हैं तो उसको कर सकते हैं, और ग्रामर के भी क्वेश्चन वैसे रहेंगे। एक बार फिर मैं कह रहा हूँ, अगर आपको कंसाइज नोट्स लास्ट टाइम की प्रिपेयर के लिए चाहिए तो आप हमें सिंपली whatsapp कर सकते हैं अपना नाम और स्टेट का नाम, जहाँ पे आपको आप पीडीएफ इंक्लूड मिल जाएगी 7007354360 पे। इस नंबर पे भेजेंगे तो आपको वहाँ से प्रोसीजर बता दिया जाएगा। और वहाँ पे लास्ट 5 ईयर के या 5 टू 6 ईयर्स के आपको PDF previous year solve paper भी प्रोवाइड करा दिए जाएंगे, जिससे आपको एक आइडिया लग जाएगा क्या है। सिंपली नंबर है 7007354360, ठीक, ये लास्ट टाइम। अब देखिए अगले तीसरे नंबर पे हम बात करेंगे कि यह एक फिल इन द ब्लैंक का क्वेश्चन है कि इसमें फॉलोइंग क्वेश्चन में इनकम्प्लीट एक पूरा एक सेंटेंस रहता है, बीच बीच में से एक वर्ड को हटा दिया जाता है। इसमें क्या कह रहा है, Kashmir is my favourite holiday destination. पहले में डेस्टिनेशन होगा, destination in India, I had gone with my family last summer. Gulmarg is a is a, उसके बाद बता रहा है कि इसमें क्या होगा, तो सही ऑप्शन में treat to the eyes with the spread of vibrant flower against the snow capped mountain as background. तो इसमें सही ऑप्शन 3 नंबर का सही ऑप्शन ए है, 3 नंबर का सही ऑप्शन 3 है, ठीक। क्वेश्चन नंबर 3 का राइट आंसर है 3। ओके, नेक्स्ट अब क्वेश्चन पे हम जाते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दे रहा है, following the data of people different group of the read book format Chennai. ये बेसिकली पाई चार्ट का क्वेश्चन इन्होंने क्वेश्चन ऑफ फॉर्म में डाल दिया है, तो बीच बीच में इसमें डाल दिया गया। पाई चार्ट का क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया है इसको पाई चार्ट को एनालिसिस करके कि इसका क्या होगा। इसमें पाई चार्ट में देखिए पूछ रहा है if you were to include data from the above visual in your speech while inaugurating a college library which is the following will you include. इसमें जो डाटा दिया गया उसको फेंक के इसका क्वेश्चन 4 का राइट ऑप्शन 4 है। Reading habit inculcated in childhood seen and slowly go down as the grow older. ठीक है, आगे आते हैं अपने प्रश्न पे। Which of the following writer have written children book, यानी चिल्ड्रेन कौन सा राइटर चिल्ड्रेन के लिए लिखते हैं, सीधे सीधे इसका रस्किन बॉन्ड, क्योंकि हमारी नोट्स में सबसे पहले जब हम अदर्स राइटर की तैयारी करते हैं तो पहला ही हमारा राइटर रस्किन बॉन्ड नोट्स में शामिल है। तो यानी रस्किन बॉन्ड, ये सीधे हमारे नोट्स से भी प्रश्न हमारे आए हुए हैं, रस्किन बॉन्ड ही हैं जो चिल्ड्रेन राइटर के बारे में लिखते हैं। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दे रहा है, fill in the blank grammar का क्वेश्चन है। Who bought a sofa set for our new house. देखिए इसमें क्या कह रहा है, we bought a cosy red leather sofa set. Cosy, cosy red leather, क्योंकि जब भी कोई एडजेक्टिव लगाएंगे तो वो कि जिसकी विशेषता बताता है उसके पहले लगाएंगे, ना कि लेदर रेड होगा, क्योंकि रेड किसकी विशेषता बता रहा है, लेदर की, जो कैसा है लाल है उसके। तो कॉजी रेड लेदर की यहाँ पे एडजेक्टिव से, बेसिकली ये एडजेक्टिव से प्रश्न था, तो एक पार्ट ऑफ स्पीच जब आप पढ़ेंगे तो वहाँ पे आपको बताया जाएगा। देखिए अब देखिए क्या कह रहा है, valley bodies wild bodies was the sharp and amusing satires on England twenty century. अब मतलब ये बता रहा है कि वैली बॉडी किसका वर्क है, it was written by किसके, एल्विन वर्क के द्वारा यह वर्क लिखा गया है, एल्विन वर्क। ये बेसिकली वर्क पे ही ज़्यादा फोकस करते हैं, एक राइटर का से जो वर्क लिखे रहते हैं उसको उठाते हैं और आपसे क्वेश्चन बना लेते हैं, क्योंकि जब एनवीएस 2016 को हम लोग डील कर रहे थे तो उसमें भी देखिए कि इसी पैटर्न पे क्वेश्चन बनाए जा रहे हैं। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Which of the following is the not the part of the feature of speech. तो इसमें जो बता रहा है कौन सा स्पीच का पार्ट है जो फीचर ऑफ स्पीच का पार्ट नहीं। The information can be retrieved at the point of time, इसका सही आंसर ये है कि पार्ट नहीं है। ठीक, नेक्स्ट आते हैं फिल इन द ब्लैंक का क्वेश्चन है। We need mediator to sort issue between the worker. इसमें कह रहा है क्या है सही आपके इसमें जो चार ऑप्शन दिए गए, an ordinant and disinterested and interested and uninterested. तो ये बताना है आपको कि इंटरेस्टेड के साथ क्या लगना चाहिए, डिसइंटरेस्टेड इसमें सही आंसर होगा, यानी क्वेश्चन नंबर नाइन का ऑप्शन नंबर दो सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन की बात करें, फिर fill in the blank grammar का पोर्शन से एक क्वेश्चन दिया गया है, इसमें चार ऑप्शन मिलेंगे। देखिए पहले में क्या कर रहा है, your work this past month have been excellent, your customer base has really increase. देखिए इसमें चार ऑप्शन है, moreover, in addition to, on the other hand, but. तो इसमें सही ऑप्शन हो जाएगा मोर इवर, क्योंकि इसमें देखिए सही ऑप्शन ग्रीन कलर से ऑलरेडी दे दिया गया है, तो आप लोग को ज़्यादा खोजने में दिक्कत नहीं होगी। देखिए अब क्या कह रहा है, देखिए इस सीधे सीधे हमारे प्रश्न से क्वेश्चन है कि योकनापटवा कंट्री जो मिसिसिपी में है इसको लेके फिक्शनल टाउन पे नोवेल पे किसने लिखा है, सीधे सीधे यही प्रश्न पूछा है। Who is the novelist who wrote the series of novel set in the fictional town Yoknapatawpha. Yoknapatawpha आपने पढ़ा है, सीधे सीधे अमेरिकन राइटर हमारा विलियम फाकनर। ये हंड्रेड परसेंट जो है हमारे नोट्स का पहला ही क्वेश्चन हमने विलियम फाकनर अमेरिकन जो अमेरिकन लिटरेचर में हमने बनाया है, वाल्ट विटमैन अमेरिकन में Walt Whitman, William Faulkner, Robert Frost को जिसने हम पढ़ा है उसमें हमने बताया हुआ है, तो हमारे नोट्स में शामिल है। और नोट्स की डिटेल अगर लेना चाहें तो डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा कि नोट्स कैसे मिलेगी।
देखिए फिर अमेरिकन राइटर से एक नया क्वेश्चन जिसमें बता रहा है कि सन आल्सो राइजेज में, ओ सॉरी, इसमें बता रहा है in which among following novel did the Hemingway the term lost generation. Hemingway ने, अर्नेस्ट हेमिंगवे ने किस नॉवेल में लॉस्ट जनरेशन का कॉन्सेप्ट बनाया है, बताया है, तो वह sun also rises. Sun also rises में इन्होंने बताया हुआ है, क्योंकि चारों वर्क इन्हीं के हैं, from from for whom the bell tolls, farewell arm and movable feast, चारों है, लेकिन लॉस्ट जनरेशन कॉन्सेप्ट या सन आल्सो राइजेज में बताए हुए हैं। देखिए अगला क्वेश्चन क्या दे रहा है कि नोटिस करेगा, एक नोटिस है, look at the following notice and answer the question below. इसमें दे रहा है कि an evening with the Bombay Grover, no ticket left the Saturday performance, क्या try not before six P M. इसमें दिया है कि इसको आपको देखना है और चार ऑप्शन दिया है, इसमें करेक्ट क्या है, करेक्ट दो नंबर वाला all ticket for Saturday performance are already sold. Simply इसमें करेक्ट करना है, क्या होना चाहिए, नोटिस कितना बड़ा है, सिंपली यही लिख देना है। इसका नोटिस का सिंपल रूप लिखना था। अब देखिए दिया हुआ है passage, the following passage taken the article on environment. यह पैसेज है और आर्टिकल है जो इन्वायरमेंट पे है, उससे रिलेटेड एक क्वेश्चन आएगा। अब उसको पढ़ना है और उसको सही करना है कि इसमें क्या आपको भरना है कि ए बी सी कौन से ए टेकन फ्रॉम आर्टिकल से लिया गया। तो इसका ऑप्शन चार का सी है, इसमें आपको मिल जाएगा C globalisation another major cause of pollution. ये जो दिया गया है यही करेक्ट आंसर है जो इन्वायरमेंट से रिलेटेड है। ठीक, आगे चलते हैं। फिर ग्रामर का एक क्वेश्चन आया हुआ है, there are several point we don't understand we feel. इसका फिल इन the blank दे दिया गया है, उसके बाद आपको भरना है। इसका करेक्ट आंसर है it might be better to revise the proposal. ठीक है, नेक्स्ट आते हैं। अब देखिए एक क्वेश्चन आ गया है मैकबेथ से, शेक्सपियर से, angels are bright still thou the bright fell. सीधे शेक्सपियर बाय नोट से Macbeth, who is the brightest referred by Shakespeare in this quote. इसमें ब्राइटेस्ट किसको रिफर कर रहे हैं, लूसीफर को, मैकडफ को नहीं। इन्होंने मैकडफ लगाया हुआ आंसर, चूजन ऑप्शन टू, मैकडफ को ये नहीं करते हैं, यहाँ पे गलत हो गए, इनका एक नंबर यहाँ पे चला गया। यहाँ पे सीधे सीधे उसमें शेक्सपियर ने लूसीफर को इंडिकेट करता है ब्राइटेस्ट। ठीक, अब देखिए कंप्लीट द सेंटेंस, इसमें भी एक ग्रामर का क्वेश्चन है, I cooked all the dishes on my own for the property. इसके पहले क्या होगा, rather than ordering food from the restaurant I cooked all the dishes on my own from the party. Party के लिए उन्होंने जो पूरी थी चीज़ें बताई गई थी। अब आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अठारह पे देखते हैं।
Which among the following the not penned by Robert Frost. देखिए अमेरिकन लिटरेचर आपको पढ़ना ही पड़ेगा, अमेरिकन लिटरेचर के बिना पढ़े आप नहीं कर पाएंगे। कि देखिए इसमें और जो नॉट वाले प्रश्न है खास करके ध्यान दीजिएगा कि किस में जो इसमें से फॉलोइंग है जो रॉबर्ट फ्रॉस्ट द्वारा नहीं लिखी गई है। Death of a higher man Robert Frost का वर्क है, बॉयल्स विल्स इनका पहला कलेक्शन आता है पोएट्री, इन द क्लियरिंग इन्हीं का वर्क है। तो यानी जब तीनों कलेक्शन है, द रेवन, द रेवन इनका कलेक्शन नहीं है, रॉबर्ट फ्रॉस्ट का यह नहीं है, फॉकनर का है, ठीक, इतना ध्यान दीजिएगा द रेवन। अब देखिए आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह, ये अमेरिकन लिटरेचर से हूबहू क्वेश्चन पड़ता है आपका। अब देखिए read the following job advertisement and answer the following question. यह जॉब एडवर्टाइजमेंट है और उसके अनुसार आपको क्वेश्चन देना है कि इसमें किस पोस्ट के लिए who is eligible apply for post. तो इसमें रीना हो जाएगा, आप इसको पढ़ लीजिएगा पोस्ट करके, उसके बाद देखेंगे। अब हमारे पास समय नहीं, आगे चलते हैं। Who are the first American win literature. देखिए मैंने बार बार कहा हूँ कि अमेरिकन लिटरेचर की नोट्स आपको पढ़नी चाहिए, क्योंकि अमेरिकन लिटरेचर से बहुत मतलब क्वेश्चन पूछ रहा है। Who are the first American win Nobel Prize for literature. और पहल का अमेरिकन कौन रहता है जो नोबेल प्राइज लिटरेचर के जीतता है? सिंचलेयर लेविस। सिंचलेयर लेविस उसके लिए पहले नोबेलिस्ट रहते हैं जो इसको जीतते हैं। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे हम बात करेंगे। Which of the following play had the character Robin Goodfellow. ये शेक्सपियर से सीधे प्रश्न आया हुआ है कि रॉबिन गुडफेलो किसका करेक्टर है। तो रॉबिन गुडफेलो या पक परी को कहते हैं, जो हम मैंने नोट्स में सीधे मेंशन किया हुआ है। ए मिड समर नाइट ड्रीम का यह करेक्टर है सीधे, ना कि जुलाई की टीमिंग अप सीरू रोमियो जूलियट, सारे ऑप्शन गलत हैं। यह मिड समर नाइट ड्रीम का करेक्टर है और इन्होंने सही लगाया हुआ है जिनका भी पेपर है। देखिए अगला प्रश्न आया हुआ है ग्रामर से, फ्लोइंग एक्टिव पैसिव, यानी एक्टिव पैसिव फॉर्म है, इसको बनाना हुआ है। तो एक्टिव पैसिव फॉर्म आपको पता ही होता है पढ़ाना। We have to sign many document pertaining to the transfer of the business. तो ये दिया गया है, इसका बनाना है आपको पैसिव। तो many document pertaining to transfer of the business have to be signed, यह इसका सही आंसर है, इसको आप लोग देख लीजिएगा। अगला देखिए दिया गया है recently, recently there have been a step rise in the price of agriculture product. तो इसका दिया गया है कि जो रिसेंटली अंडरलाइन किया गया है कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच है, इंटरजेक्शन है, प्रीपोजिशन है कि एडजेक्टिव है। रिसेंटली एडवर्ब का काम यहाँ पे कर रहा है, एडवर्ब, ठीक, रिसेंटली एडवर्ब है, ठीक है। आगे देखते हैं, फिल इन द ब्लैंक है, several people blank in the yesterday train accident we badly hurt. इसमें सही आंसर हो जाएगा वी बैडली हर्ट, 24 का वी बैडली हर्ट हो जाएगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं, which of the following should not include the an event report of organisation. इसका रिजल्ट ऑफ द क्वेश्चनेयर होगा या रिपोर्ट से क्वेश्चन दिया गया है कि क्या नहीं होगा। इसमें इस तरह के प्रश्न पूछे जा रहे हैं, देख लीजिएगा। इसका कहीं भी स्टडी मटेरियल आपको नहीं मिलने वाला, ये अपने सेंस पे ही आपको लगाना है और जो प्रॉपर तैयारी करा रहा है उसको पता होगा।
Which of which sentence following given sentence, देखिए इसमें दे रहा है the traffic is very bad this evening, इसमें बनाना है, क्या कह रहा है इसको बताना है कि इसमें क्या सही है। They might be little late for the meeting, इसमें रीजन बता रहा है तो आपको यहाँ से बना दीजिएगा। कंप्लीट द फॉलोइंग सेंटेंस, फिर कंप्लीट करना है। In the September 2018 more than the 120 nation sign the UN treaty banning plastic, however the United States, Russia and China did not sign. उसी को कंप्लीट करना था और उसके बाद क्या होगा, उसके बाद हाउएवर का प्रयोग होगा यहाँ पे, ये भी ग्रामर का ही क्वेश्चन है। अब देख लीजिए अगला क्वेश्चन क्या दिया दे रहा है। New apocalypse movement, apocalypse movement was the reaction against the politically oriented machine age. Literature and reality poetry of 1930 founded where. और जो ये बताया गया था कि न्यू एपोकलिप्स मूवमेंट जो रहता है किसके अगेंस्ट में आता है, ये दिया गया Henry Trich and J F Henry, ठीक, ये इसका सही आंसर हो जाए। काफ़ी डीप प्रश्न पूछा गया है, काफ़ी अंदर से हल के इसको यहाँ पे इन्होंने अमेरिकन लिटरेचर से ही रिलेटेड क्वेश्चन ये पूछ लिए हैं वहाँ से। अब देखिए आगे चलते हैं। विच नॉवल, देखिए इंडियन राइटिंग का बिल्कुल सही question. Which novel tell the story of Bakha young sweeper in Bulleh Shah in fictional India town. इसमें से कौन सा कैरेक्टर जो बाखा किस नॉवल में डील करते हैं, बाखा को अनटचेबल में मुल्कराज आनंद डील करते हैं, ठीक, अनटचेबल का कैरेक्टर रहता है। यहाँ पे देखिए लेटर राइटिंग का दिया गया है, ये लेटर है उसको आपको सही करना है, ये इसको देख के आपको यहाँ पे देख लेंगे और इसका सही आंसर 30 का 3 नंबर है। The most of the student have examination first quarter, so people generally avoid buying the such product during this period. तो ये इसमें इस तरह के प्रश्न है, इसको आप अपने समझ के अपने हिसाब से लगाइएगा। देखिए 31 में क्या पूछ रहा है, ये भी ये you are suppose to give speech on the, अच्छा देखिए यह स्पीच से क्वेश्चन आ गया है। ये स्पीच का जो इसमें सेक्शन 2 में दिया गया रहता है कि आपको लेटर राइटिंग, स्पीच, रिपोर्ट वो पूछे जाएँगे, वहीं से प्रश्न आपको डायरेक्ट बन रहा है, तो इसका सही आंसर ए हो जाएगा। But you all should aware of danger it it. अब देखिए अब क्या करा, which of the following technique were employed in R K Narayan guide. R K Narayan जो गाइड है, जो गाइड आया हुआ है, तो उसमें जो है नलिनी का करेक्टर रहता है, गाइड का करेक्टर उसमें जो रहता है, नलिनी हीरोइन रहती है, आ, वो क्या रहता है, वैरायटी नैरेटिव है, ठीक न पिकारेस राइटिंग नहीं है, एलेगरी नहीं, एपिस्टल नहीं है, वेरिड नैरेटिव राइटिंग है उसमें, ठीक। इसका सही है। इंडियन राइटिंग से भी क्वेश्चन आपको एक एक दो दो मिल रहे हैं, स्पेशली ग्रामर के अच्छे क्वेश्चन इसमें दिए रहे हैं। देखिए इसमें फ-, जो grammatically find the grammatically correct sentence, जो ग्रामेटिकली करेक्ट सेंटेंस है उसको फाइंड करना है। 33 का, 33 का 4 नंबर हो जाएगा। We can't stop destruction environment unless the We change our attitude and life style, इसका हो जाएगा। 34 का देख लेते हैं, ये सीधे सीधे फिगर ऑफ स्पीच का क्वेश्चन है। फेमस ट्रेजेडी की एक लाइन पूछी गई है कि क्या है, dost thou not see my baby at my breast that suck the nurse asleep, what linguistic device is use. Metaphor इसमें दिया गया है, इसमें मेटाफर का प्रयोग किया गया है। इसमें क्वेश्चन नंबर 34 का ए नंबर सही हो जाएगा। Identify the poet who is belong to group of twenty century American, American English imagist poet. देखिए इस सीधे सीधे अमेरिकन लिटरेचर से क्वेश्चन बना है, काफ़ी अंदर से पूछ लिया, अगर आपने नहीं पढ़ा तो इसको नहीं कर पाएंगे, ठीक ना। हिलेरी ब्लॉक इसके सही आंसर हैं, हिलेरी ब्लॉक इसके सही आंसर हो जाएंगे, ब्लॉक। इसीलिए एनबीएस की मेरिट कम जाती है, पेपर का एक स्टैंडर्ड मेंटेन करके रखते हैं। 34 का देखिए fill in the blanks is right option. अब देखिए job in California my parents were very excited, इसमें फिल इन द ब्लैंक भरना, हैव बीन ऑफर्ड का इसमें सही प्रयोग होगा। Which of the following book is written by Vikram Seth. देखिए बिल्कुल मेरी नोट से हूबहू आ गया है द गोल्डन हाउस। मैं विक्रम सेठ पे एक पेज का जो नोट दिया उसी में से ये फंस गया है, ठीक, ए यहाँ पे दे दिया गया है विक्रम सेठ। अ, अगले प्रश्न चलते हैं 38 पे। Shashi read all the article in molecular biology. इसमें बेसिकली इसका राइट वन चुनना है कि इस सेंटेंस का राइट वन क्या है, तो यानी इसका सी है। Shashi has read all the article on molecular biology. <coughs> Sorry. अब अगले प्रश्न 39 चलते हैं। देखिए 40 प्रश्न में डील कर लेंगे पार्ट 1 पे, और बाकी जो इंग्लिश लिटरेचर के बचे हुए क्वेश्चन है मैं पार्ट सेकंड लाऊंगा और अगले तुरंत ही लाऊंगा, तो उसमें आप डील कर लीजिएगा। अ, पार्ट सेकंड में मैं उसको बात करूँ। 40 प्रश्न को हम लोग अभी डील कर ले रहे हैं। 39 पे देख लेते हैं। One of the following sentence grammatically correct. इसमें बेसिकली ग्रामर में कौन सा ग्रामेटिकली स्ट्रक्चर में कौन सा करेक्ट है, तो इसका 4 नंबर सही है। In the backyard of my grandfather house are the buried crops of many small animal killed by the wild wolf, वो इसका सही आंसर है। अब देखिए ये कह रहा है आर्टिकल से सीधे सीधे प्रीपोजिशन से सीधे सीधे एक ही प्रश्न में कई चीज़ आपका चेक कर ले रहा है कि इसमें प्रीपोजिशन सुटेबल प्रीपोजिशन क्या होगा। तो देखिए प्रीपोजिशन से जो भी प्रश्न आएंगे आप थोड़ा सा इसके लिए प्रिपेयर रहिएगा, क्योंकि बहुत अच्छी स्टैंडर्ड का प्रश्न आता है। एक ही प्रश्न है लेकिन आपको चारों प्रीपोजिशन का ध्यान देना है। Child labour take place when the children are force, force के बाद सीधे to force to work at an age when they are expected to study and enjoy their phase of innocence. Phase of innocence इसमें ऑफ हो जाएगा, इसमें टू हो जाएगा, इसमें एट हो जाएगा। Innocent it implies lost और deprived childhood, the lead exploitation of childrens in various form, in various form. तो इसमें यानी ऑप्शन 3 टू एट, ऑफ, इन का प्रयोग करेंगे। देखिए एक क्वेश्चन चालीस प्रश्न है, बाकी जो चालीस प्रश्न आपके बचे हुए पार्ट टू में हम लेके आएंगे। आप जरूर कमेंट करिएगा कि वीडियो आपको कैसे लगी। अगर कमेंट अच्छा लगा तो पार्ट टू हम जल्दी ही हम लाने की कोशिश करेंगे, जल्दी अपलोड भी मैं कर दूंगा। और आपको जो भी अगर नोट्स चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन में जाकर वहाँ से नोट्स ले सकते हैं, वहाँ पर मैं डिटेल दे दूंगा कि आपको whatsapp किस नंबर पर करना है। ओके, thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।